नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल sangeeta's corner में। आज लेके आई हूँ फ्रेंड्स पत्ता गोभी और आलू की बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज़बरदस्त सब्जी की रेसिपी। इसे हम बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे बिना कोई तामझाम का, और पत्ता गोभी नहीं खाने वाले भी मांग मांग के खाएंगे, ये इतना टेस्टी बनेगा। इसके लिए सबसे पहले कढ़ाई गर्म करेंगे, इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। तड़के के लिए डालेंगे सरसों और उसके बाद ही डालेंगे जीरा। जब दोनों अच्छे से भून जाए तब इसमें हम थोड़ा सा हींग डाल देंगे और उसके बाद डालेंगे एक बड़े साइज़ का प्याज इस तरह से स्लाइस में कटा हुआ। इस प्याज को हम अच्छी तरीके से भून लेंगे जब तक कि ये थोड़ा सा सॉफ्ट ना हो जाए और थोड़ा सा कलर ना चेंज हो जाए। उसके बाद हम इसमें डालेंगे कुटा हुआ अदरक और लहसुन। लहसुन का पेस्ट भी आप डाल सकते हैं, लेकिन जब हम कूट के डालते हैं ना बिल्कुल फ्रेश वाला, उसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है किसी भी सब्जी में, और मैं मैक्सिमम टाइम ऐसे ही करती हूँ। तो अदरक लहसुन को मैंने दरदरा कूट लिया है, इसको ऐड करेंगे। प्याज अदरक लहसुन ये तीनों कच्चा होता है और इसका कच्चा फ्लेवर बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है, तो किसी भी सब्जी में इन तीनों को बहुत अच्छे से भूनें। तो यहाँ पे देखिए अदरक लहसुन हमारा भुन गया है। अब सब्जी का कलर बहुत अच्छा है, इसके लिए एक छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और आधे छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इसी स्टेज पे तेल में फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखेंगे ताकि मसाले हमारे जले नहीं। दो से तीन हरी मिर्ची ले लिया है, इसे लंबे टुकड़ों में काट के और बस एक बार मिक्स करेंगे। ज़्यादा हमें हल्दी और मिर्च को पकाना नहीं है, नहीं तो फिर ये काले पड़ जाएंगे। और इसी स्टेज पे हम डाल देंगे एक टमाटर बड़े साइज़ का, जिसको हमने ऐसे रफली काट लिया है लंबे टुकड़ों में। और साथ ही डालेंगे हम यहाँ पे दो चम्मच ये होममेड मिक्स मसाला है, जो कि मैं हमेशा अपने घर में रखती हूँ और इसकी रेसिपी भी आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। और यदि नहीं मिले तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, तो मैं फिर से ये रेसिपी लेके आऊँगी। ये मसाला जब हमारे किचन में होता है ना, तो आप किसी भी तरह की ग्रेवी, किसी भी तरह की सूखी सब्जी या फिर किसी तरह की रेगुलर सब्जी में आप इसे यूज कर सकते हैं और बिना कोई झंझट का। यदि ये रेगुलर मसाला आपके पास नहीं है तो आप इसकी जगह पे धनिया पाउडर, जीरा पाउडर जो कि बेसिक मसाला है वो यूज कर लें। और उसके साथ ही हमने नमक डाल दिया था ताकि हमारा जो टमाटर और प्याज है वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। स्वाद अनुसार हमने नमक ले लिया है। उसके बाद एक आलू को मैंने ऐसे पतले टुकड़ों में काट के लिया है ताकि हमारे आलू जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। सारी चीज़ों को मिक्स करके हम ढक के पाँच मिनट के लिए पका लेंगे लो फ्लेम पे। लो फ्लेम पे आप देख सकते हैं पकाने के कारण हमारे आलू भी यहाँ पे हाफ कुक हो जाता है और हमारे टमाटर भी यहाँ पे सॉफ्ट हो जाते हैं, मसाले भी साथ में भुनते रहते हैं। और ये जो तरीका है ना फ्रेंड सब्जी का, इसे आप बच्चों के या फिर किसी के लंच बॉक्स में आप शेयर कर सकते हो। बिना ग्रेवी की सब्जी बनती है और बहुत ही ज़्यादा फ्रेश, मतलब खिला खिला हमारा सब्जी बनता है, बहुत चिपचिपा सा नहीं। अब आलू और टमाटर जब आधा पक जाए ना और मसाले भी आधे भुन जाए, इस स्टेज पे हम अपना पत्ता गोभी डालेंगे। तो पत्ता गोभी को बहुत ज़्यादा बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है और बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं काटेंगे और उसको धोने के बाद अच्छे से छान लेंगे पानी को। फिर कढ़ाई में डाल के हम इसे पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे छोड़ देंगे। इससे क्या होता है, पत्ता गोभी बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाता है, पत्ता गोभी अपना पानी छोड़ने लग जाता है और वो गलने लग जाता है।
एक बार अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद ये देखिए इसमें पानी बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो गया है सिर्फ पाँच मिनट में ही। तो अब इसी पानी में ये पत्ता गोभी पकेगा और सारे मसाले भी भुनेंगे और पक जाएंगे। तो पत्ता गोभी में बिल्कुल भी एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ता है यदि आपका पत्ता गोभी फ्रेश है। यदि ये बहुत ज़्यादा बासी होता है तो फिर पानी इसमें से रिलीज़ नहीं होता है बहुत ज़्यादा। तो यहाँ पे हमने फिर से ढक दिया है लो टू मीडियम फ्लेम के बीच में। अब हमारा काम है इस पत्ता गोभी को पकाने का और सारे मसाले को पकाने का। तो यहाँ पे देखिए पानी लगभग यहाँ पे सूख चुका है और पत्ता गोभी भी आधा पक चुका है, seventy two eighty percent cook हो गया है। तो इस बार एक बार इसको मिक्स करेंगे और फिर से हम इसे दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। और ये देखिए हमारे जो आलू है ना वो पूरी तरह से गल चुका है क्योंकि आलू को हमने कुछ मिनट के लिए पहले भी पका लिया था। तो इसे हम एक दो बार और ढक देंगे बीच में और इसे हम तीन से चार मिनट के लिए और पका लेंगे। तो लगभग दस से पंद्रह मिनट का टाइम लगता है और पत्ता गोभी बहुत अच्छे से पक जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और ये देखिए बिना पानी का और पानी बिल्कुल सूखने लग गया है पत्ता गोभी में। और ये वाली जो सब्ज़ी है ना फ्रेंड्स, किसी के साथ भी रोटी पराठा या फिर दाल चावल के साथ आप बनाइए, बहुत ही ज़बरदस्त लगती है। अभी इस स्टेज पे क्या करेंगे ना कि इस पत्ता गोभी को दो से तीन मिनट हम खुले में भूनेंगे, यानी अब हम इसे ढकने की ज़रूरत नहीं है। सबसे लास्ट में गरम मसाला और इसमें हरा धनिया डालेंगे ढेर सारा और इसको हम दो से तीन मिनट अच्छे से भूनते जाएंगे और इसको पकाते जाएंगे। इससे क्या होगा कि इसमें जो भी थोड़ा बहुत मॉइस्चर बचा होगा ना तो वो भी सूख जाएगा, यानी कि पानी सूख जाएगा। बहुत ज़्यादा ड्राई करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसमें चिपचिपी सी पानी रहती है ना वो सब्जी बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। आप ट्राई कीजिएगा एक बार इस तरह से, बिल्कुल सूखी सब्जी। और यहाँ पे देखिए गैस का फ्लेम हमने बंद कर दिया है। बहुत ही ज़बरदस्त सब्जी बनके तैयार हुई है फ्रेंड्स। ना ही ये बहुत सारी चिपचिपी बनी है, बिल्कुल गली सी भी सब्जी अच्छी नहीं लगती है और बहुत ज़्यादा जो पानी वाला सब्जी होता है ना वो भी अच्छा नहीं लगता है। और ये सब्जी बिल्कुल ज़बरदस्त है, इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो जाते जाते वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फिर से आते हैं फ्रेंड्स एक नई और आसान रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye, take care, thank you for watching my all videos, thanks a lot.